हेलो दोस्तों, नमस्कार। Stock Marketshare YouTube channel में आपका स्वागत है। अभी हम बात करने वाले हैं vikas lifecare limited share की, क्योंकि इसके संबंध में एक ज़बरदस्त न्यूज़ निकल के सामने आई है और वो न्यूज़ ये है कि जो कंपनी है वो अपने एक सब्सिडरी के माध्यम से, जिसे अभी ये एक कंपनी हायर करते हुए नजर आई है, उसके माध्यम से ये मिस वर्ल्ड का जो इवेंट होने वाला है इंडिया में, जो कि फरवरी से में शुरू होगा और मार्च तक चलेगा, उसका पूरा ऑर्गेनाइज यही कंपनी करने वाली है। और इसका क्या फ़ायदा मिलेगा ये तो आने वाला भविष्य बताएगा, लेकिन फ़िलहाल ये कंपनी जिस तरीके से आगे बढ़ती हुई दिखाई दे रही है, उसमें ये जो मिस वर्ल्ड का इवेंट होने वाला है वो फिलहाल एक और अच्छा खासा प्रभाव छोड़ता हुआ नजर आएगा। तो हम इस वीडियो में यही देखने वाले हैं जो कंपनी है कौन सी कंपनी के माध्यम से इस इवेंट को ऑर्गेनाइज करते हुए दिखाई देगी। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। न्यूज़ देखने से पहले अगर हम बात करें जो मिस वर्ल्ड होने वाला है उसके बारे में थोड़ी जानकारी की, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि India will host seventy first Miss World pageant following a twenty eight years break two thousand twenty four। अर्थात ये जो इंडिया है वो दो अट्ठाईस सालों के बाद ये फिर से इकहत्तरवां जो मिस वर्ल्ड पिगमेंट है उसको ये इवेंट करते हुए यानी होस्ट करते हुए नज़र आएंगे। और इसके बारे में ये शेड्यूल बता रहे हैं कि 20 फरवरी को ये शुरू होता हुआ नज़र आएगा और ये 9 मार्च तक चलेगा। और ये 20 फरवरी को शुरू होगा, दिल्ली में इसका उद्घाटन होगा और 9 फरवरी को ये फ़िलहाल मुंबई के जो रिलायंस कन्वेंशन सेंटर है वहाँ पे ये समाप्त होता हुआ दिखाई देगा। और इसमें 120 कंटेस्टेंट भाग लेते हुए दिखाई देंगे। अर्थात 120 में से ये फैसला होगा कि पहला कौन आएगा, कौन मिस वर्ल्ड बनता हुआ दिखाई देगा। आगे ये बता रहे हैं कि 120 जो कॉम्पिटिटर्स होंगे वो अपने अपने देश को रिप्रेजेंट करते हुए दिखाई देंगे। और ये जो गैदर होंगे वो होटल अशोका में गैदर होते हुए दिखाई देंगे। और अगर इंडिया की अगर हम बात करें तो इंडिया की तरफ से जो सैनी शेट्टी जो हैं, जो, जो कि फेमिना मिस इंडिया 2022 रह चुकी हैं, वो फ़िलहाल इसमें इंडिया का झंडा लेके और फ्लाइंग फ्लैग दिखाते हुए नजर आएंगी 120 कंट्रीज़ के साथ। और 120 जो कॉम्पिटिटर हैं उनका फ़ोटो यहाँ पे आप देख सकते हैं। ये होटल जो अशोका है वहाँ पे फ़िलहाल दिखाई दे रहे हैं। हम अगर बात करें जो अनाउंसमेंट या न्यूज़ निकल के सामने आया है उसकी, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि Vikas Life Limited along with the subsidiary PME Entertainment announced the formal जो commencement of the Miss World event in India। और ये जो न्यूज़ निकल के आया है वो 19 तारीख को निकल के आया। देख रहे हैं ये जो न्यूज़ के बारे में ये बताया, बताया जा रहा है कि जो vikas lifecare जो लिमिटेड है वो अपने सब्सिडरी पीएमई इंटरटेनमेंट जिस, जिसे इस कंपनी ने अभी हायर किया है, अभी ये कंपनी इसे स्टॉक खरीदते हुए नजर आई है, इस कंपनी को खरीदते हुए नजर आई है, उसके माध्यम से इस इवेंट को ऑर्गेनाइज करते हुए दिखाई देगी। और ये जो इवेंट है मिस वर्ल्ड, ये इवेंट इन जो कि इंडिया में हो रहा है उसे ये ऑर्गेनाइज करते हुए दिखाई देगी। इसी के बारे में यहाँ पे पूरी डिटेल से जानकारी दी जा रही है कि ये जो 19 फरवरी को निकल के सामने आया उसमें बताया है is a Vikas Lifecare Limited V L L is a proud announce the जो kick star event commemorating the commencement of the series of event lineup in India for the 31st Miss World Pageant. The Miss World Pageant has been organized this year in India. Present the estimate subsidiary of VLL, PME Entertainment Portfolio Managing Event LLC। अर्थात इसी के माध्यम से कहने का मतलब यह है कि ये जो कंपनी है ये पीएमई जो इंटरटेनमेंट है उसी के माध्यम से इसे ऑर्गेनाइज करते हुए दिखाई देगी। साथ ही साथ ये जो 120 जो प्रतिभागी होंगे ये जो है राजघाट पे जाएंगे और महात्मा गांधी का जो, जो गांधी मेमोरियल बना हुआ है वहाँ पे ये फ़िलहाल अपना पीस को बढ़ाने के लिए एक मैसेज भी देते हुए नज़र आएंगे। हम अगर बात कर लें यहाँ पे पीएमई इंटरटेनमेंट की, तो यहाँ यह दिखाई दे रहा है कि ये Dubai based global entertainment firm है जो कि प्रोड्यूस कंसर्ट करती है एंड साथ ही साथ जो इवेंट होता है उसे ये मैनेज करते हुए दिखाई देती है। और ये जो कुछ मैनेज भी करी हुई है इवेंट को, उसके बारे में ये बता रहे हैं कि एचआर जो प्रिंस चार्ल्स हैं उनका ये इवेंट मैनेज करती हुई दिखाई देती और साथ ही साथ जो प्रिंस वेल्स हैं उनका ये इवेंट मैनेज करते हुए दिखाई देती। और यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली है न्यूयॉर्क में, उसका मैनेजमेंट यही कंपनी करते हुए दिखाई देती है। और साथ ही साथ जो नॉर्वेजियन नोबेल कमेटी होती है वो भी इसी को हायर करती है। नोबेल प्राइज़ जो लिटरेचर में दिया जाता है उसमें भी ये जो कंपनी इवेंट मैनेज करते हुए दिखाई देती है। और इसी पीएमई इंटरटेनमेंट के माध्यम से फिलहाल ये वर्ल्ड जो मिस वर्ल्ड का इवेंट हो रहा है इंडिया में, ये ऑर्गेनाइज होता हुआ दिखाई देगा। तो इस हिसाब से आप देख रहे हैं जो Vikas Lifecare लिमिटेड जो शेयर है वो अपने सब्सिडरीज के माध्यम से कितनी तेज़ी से आगे बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। हालांकि इसका क्या प्रभाव होगा ये तो आने वाला समय बताएगा, लेकिन फिलहाल इस कंपनी में ज़बरदस्त डेवलपमेंट होते हुए दिखाई दे रहे हैं। हम अगर बात करें आज के डिलीवरी पैटर्न की, तो आज चूंकि 21 फरवरी को मार्केट बंद होने के बाद इसमें जो क्वांटिटी ट्रेड हुई है उसमें टोटल जो क्वांटिटी दिखाई दे रही है वो सत्रह लाख अस्सी हज़ार शेयरों की टोटल क्वांटिटी ट्रेड हुई है, पूरा का पूरा डिलीवरी उठता हुआ नजर आया है। और जबकि आज मार्केट का जो सेंटीमेंट था वो नेगेटिव था, निफ्टी इसमें गिरावट देखी गई थी और इसमें भी हालांकि जो Vikas Lifecare लिमिटेड है उसमें भी हल-, हल्की फुल्की गिरावट देखी गई है। और इस गिरावट में भी ये लगभग 17 से 18 लाख शेयर डिलीवरी के रूप में उठाने ये बता रहा है कि जो इन्वेस्टर हैं वो अच्छा खासा इस पे भरोसा बना के चल रहे हैं और लगातार ये माल उठाते हुए नज़र आ रहे हैं।
हम अगर बात करें Vikas Lifecare लिमिटेड के चार्ट पैटर्न की, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि आज चूंकि मार्केट का सेंटिमेंट निगेटिव था और निफ्टी जो है इसमें लगभग 150% की गिरावट देखी गई थी, तो इसमें भी लगभग डेढ़ परसेंट की गिरावट देखने को मिल रही है और ये छः रुपये चालीस पैसे पे बंद होता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन अगर हम बात करें पाँच दिन के चार्ट पैटर्न की, तो इस कंपनी ने लगभग छः परसेंट का निगेटिव में रिटर्न निकाल के दिया है, जबकि बात करें एक मंथ की तो लगभग साढ़े बारह परसेंट का निगेटिव में रिटर्न निकाल के दिया है। वहीं अगर हम बात करें छः महीने की, तो सारा मामला बदलता हुआ दिखाई दे रहा है और पचहत्तर से छिहत्तर परसेंट का रिटर्न निकाल के इस कंपनी ने दे दिया है। जबकि ईयर टिल डेट की बात करें तो उनतीस परसेंट का रिटर्न निकाल के दिया है। वहीं अगर हम बात करें अगर एक साल के चार्ट पैटर्न की, तो इस कंपनी बासठ परसेंट का रिटर्न निकाल के दे चुकी है और अपने शेयर होल्डर को एक तरीके से कहा जाए तो मालामाल कर चुकी है। लेकिन अगर हम बात करें मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की, तो ये कंपनी जब से लिस्ट हुई है तब से लेके अभी तक 140% का रिटर्न निकाल के दे चुकी है और 2021 में ये एनएसई पे लिस्ट होते हुए दिखाई दी थी, तब से लेके 140% का रिटर्न निकाल के देना अपने आप में ये मायने रखता है। लेकिन एक चीज़ और आपको बता दूँ, इस कंपनी में लगातार जो डेवलपमेंट पे डेवलपमेंट हो रहे हैं, उसके बाद ये कंपनी आगे आने वाले समय में और तेज़ी दिखाते हुए नज़र आ सकती है। हालांकि इस कंपनी ने अपना जो क्यू थ्री का रिजल्ट पेश किया है, वो जितना मार्केट एक्सपेक्टेशन लगा के बैठा था कि अच्छा रिजल्ट आएगा, उस हिसाब से इस कंपनी रिजल्ट पेश करते हुए नहीं दिखाई दी है। लेकिन इस वर्तमान में जो डेवलपमेंट हो रहे हैं उसका प्रभाव आने वाले समय में इसके जो क्यू फोर का रिजल्ट आएगा उसमें भी देखने को मिल सकता है। तो इसलिए इस, इस शेयर के बारे में एक चीज़ कहना चाहेंगे कि जो भी रिटेल इन्वेस्टर हैं इस कंपनी के बारे में कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने वित्तीय सलाहकार से संपर्क जरूर करिए। साथ ही साथ इसमें जो भी इन्वेस्टमेंट करिए उसके बारे में पूरी डिटेल जानकारी लेने के बाद ही कोई भी इन्वेस्टमेंट करिए, ताकि आपका पैसा और निवेश दोनों सुरक्षित रहे और साथ में आपका भविष्य भी। तो दोस्तों ये रहा आज का वीडियो। इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन हिट करना तो बिल्कुल ना भूलें, ताकि नए वीडियो की जो अपडेट्स आपको ऐसे समय समय पर मिलता रहे। जय हिंद दोस्तों।